बाईसवीं सदी में ग्लोबल वार्मिंग से बढ़ते समुद्र के स्तर ने तटीय शहरों का सफाया कर दिया है, जिससे दुनिया की आबादी कम हो गई है। मेचा, ह्यूमनॉइड रोबोट जटिल विचार करने में सक्षम लेकिन भावनाओं की कमी के कारण बनाए गए हैं। Madison, New Jersey, David में एक प्रोटोटाइप मेचा बच्चा जो प्यार का अनुभव करने में सक्षम है, Henry Swinton और उनकी पत्नी Monica को दिया जाता है, जिनके बेटे Martin को एक दुर्लभ बीमारी हो गई थी और उन्हें निलंबित एनिमेशन में रखा गया था। Monica David के साथ असहज महसूस करती है, लेकिन अंततः उसके साथ गर्मजोशी से पेश आती है और अपने छापने वाले protocol को सक्रिय करती है, जिससे उसे उसके लिए एक स्थायी, बच्चों जैसा प्यार हो जाता है। David चाहता है कि Monica उसके प्रति वही प्यार व्यक्त करे। वो Martin के रोबोट teddy bear Teddy से भी दोस्ती करता है। Martin अप्रत्याशित रूप से अपनी बीमारी से ठीक हो गया और उसे घर लाया गया। Martin को David से जलन होती है और उसे Monica के सोते समय उसके बालों के ताले काटने जैसे चिंताजनक कार्य करने के लिए ताना मारता है। एक pool party में Martin के दोस्तों में से एक David को चाकू से मारता है, जिससे उसकी आत्म-सुरक्षा प्रोग्रामिंग शुरू हो जाती है। David Martin को पकड़ लेता है और वे दोनों पूल में गिर जाते हैं। डूबने से पहले Martin को बचा लिया जाता है और हेनरी Monica को David को उसके रचनाकारों को नष्ट करने के लिए वापस करने के लिए मना लेता है। वहाँ के रास्ते में Monica का हृदय परिवर्तन होता है और David को जंगल में छोड़कर उसे विनाश से बचाता है। Teddy के साथ अपने एकमात्र साथी के रूप में David the adventures of Pinocchio को याद करता है और ब्लू फेयरी को खोजने का फैसला करता है ताकि वो उसे एक असली लड़के में बदल सके, जो उसे विश्वास है कि Monica के प्य। David और Teddy को एक मांस मेले द्वारा पकड़ लिया जाता है, जहां अप्रचलित मेचा को भीड़ के सामने नष्ट कर दिया जाता है। David लगभग खुद को नष्ट कर चुका है और अपने जीवन के लिए याचना करता है। दर्शकों, David की यथार्थवादी प्रकृति से धोखा दिया, विद्रोह करता है और David को हत्या के लिए तैयार किए जाने के बाद अधिकारियों से भागते हुए एक पुरुष वेश्या मेचा, गिगोलो जो के साथ भागने की अनुमति देता है। David, Teddy और जो रूज सिटी के विलुप्त रिजॉर्ट शहर में जाते हैं, जहां डॉक्टर नो एक होलोग्राफिक उत्तर इंजन उन्हें मैनहट्टन के बाढ़ग्रस्त खंडहरों में रॉकफेलर सेंटर के शीर्ष पर निर्देशित करता है और David द्वारा व्याख्या की गई परियों की कहानी की जानकारी भी प्रदान करता है, जिसमें नो के रूप में सूचित किया गया है। यह सूचना के लिए आवश्यक है, जो कि सूचना के लिए आवश्यक है, इसकी जानकारी के लिए आवश्यक है।
सहायता की शक्ति है। उसका निर्माता, जो उसे बताता है कि उनकी मुलाकात David की प्रेम और इच्छा करने की क्षमता को प्रदर्शित करती है। David को खुद की कई प्रतियां मिलती हैं, जिसमें एक महिला संस्करण डालिन भी शामिल है, बॉक्सिंग और शिप करने के लिए तैयार है। व्यक्तित्व की अपनी खोई हुई भावना से निराश होकर David एक गगनचुंबी इमारत से समुद्र में गिरकर आत्महत्या करने का प्रयास करता है। पानी के भीतर रहते हुए David को ब्लू फेयरी जैसी एक आकृति दिखाई देती है, इससे पहले कि जो उसे एक उभयचर विमान में बचाता है। इससे पहले कि David समझाए, अधिकारियों द्वारा जो को इलेक्ट्रोमैग्नेट के माध्यम से पकड़ लिया जाता है। David और Teddy फेयरी को देखने के लिए विमान का नियंत्रण लेते हैं, जो कोनी द्वीप पर एक आकर्षण से एक मूर्ति बन जाती है। जब वंडर व्हील्स उनके वाहन पर गिरते हैं तो दोनों फंस जाते हैं। ब्लू फेयरी को वास्तविक मानते हुए David मूर्ति को उसे एक वास्तविक लड़के में बदलने के लिए कहता है और इस अनुरोध को तब तक दोहराता है जब तक कि उसका आंतरिक शक्ति स्रोत समाप्त नहीं हो जाता। 2000 साल बाद मनुष्य विलुप्त हो गए हैं और मैनहट्टन हिमनदों की बर्फ के नीचे दब गया है। Mecha एक उन्नत रूप में विकसित हुआ है और उनमें से एक समूह जिसे विशेषज्ञ कहा जाता है, मानवता के बारे में सीखने में रुचि रखता है। वे David और Teddy को ढूंढते और पुनर्जीवित करते हैं। David जमी हुई ब्लू फेयरी प्रतिमा के पास जाता है, जिसे छूने पर वो गिर जाती है। विशेषज्ञ David की यादों से स्विंटन परिवार के घर का पुनर्निर्माण करते हैं और ब्लू फेयरी की एक इंटरैक्टिव छवि के माध्यम से उसे समझाते हैं कि David को असली लड़का बनाना असंभव है। हालांकि David के आग्रह पर वे अपने वैज्ञानिक ज्ञान का उपयोग Teddy द्वारा रखे गए बालों के स्ट्रैंड से आनुवंशिक सामग्री के माध्यम से Monica को फिर से बनाने के लिए करते हैं। यह Monica केवल एक दिन जीवित रह सकती है और इस प्रक्रिया को दोहराया नहीं जा सकता। David Monica के साथ अपना सबसे खुशी का दिन बिताता है और जब वो शाम को सो जाती है तो वो David से कहती है कि उसने हमेशा उससे प्यार किया है। वो अनंत क्षण जिसका वो इंतजार कर रहा था, कथाकार कहता है।